नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9। रविवार का दिन, घड़ी में बज गए सवा ग्यारह और समय हो गया आपके पसंदीदा साप्ताहिक कार्यक्रम Economicom का। आज का Economicom बेहद खास, बेहद खास इसलिए क्योंकि ये उस पर जुड़ा है जो आपके आसपास घट रहा है। अगर आप Money9 के नियमित दर्शक हैं, money central, Economicom जैसे कार्यक्रम देखते हैं, तो आपको अब तक ये तो पता चल गया होगा कि इस समय अमेरिका के बैंकों के मोहल्ले में हो क्या रहा है। भाई भगदड़ मची है, बैंकों को सस्ता कर्ज दिया जा रहा है, स्पेशल विंडो खोली जा रही है, नियामकों के माथे पर पसीना आ रहा है। दम साध कर बस सब ये इंतजार कर रहे हैं कि अब कहीं किसी बैंक के डूबने की खबर ना आ जाए। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बैंकों के डूबने की ये जो पूरी पटकथा है, ये जो पूरी फिल्म है, ये कहानी है, ये डोनाल्ड ट्रंप लिख गए थे। जी हाँ, इससे पहले जो अमेरिका के राष्ट्रपति थे ये वही तय कर गए थे कि आने वाले कुछ सालों में अमेरिका के बैंक डूबने लगेंगे। चौंकिए मत, मुझे भी ऐसा लग रहा था कि ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन जब ये Economicom मैंने पढ़ा, समझा अंशुमान जी से, तो पता चला कि हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो आज अर्थात की नई किश्त लेकर, एक चौंकाने वाली किश्त लेकर मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर anshuman tiwari जी आ गए हैं। सर बहुत स्वागत है आपका। और अंशुमान जी से चर्चा शुरू करूं उससे पहले आपको बता दूं कि आज Economicom में क्या-क्या खास होगा। सबसे पहले अर्थात विषय आपको बता दिया, इसके बाद आपके सवाल, अंशुमान जी के जवाब, इसके बाद बारीक किस्सों के सिक्के की, किस्सों के सिक्के के बाद इनकम की बात होगी। आपके इनकम का वाला जो कॉलम है आज का बहुत अनोखा है, बहुत स्पेशल है, रेखांकित कर रहा हूं, इसको ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, गुनिएगा, आपके काम आएगा। चलते चलते अंशुमान जी बताएंगे एक खास वेब सीरीज के बारे में जो उन्होंने हाल में देखी और वो चाहते हैं कि हम आप भी देखें। शुरू करते हैं बिना वक्त जाया करे Economicom का। Economicom की शुरुआत अंशुमान जी यूके के पूर्व प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल को याद करके कर रहे हैं। सर वो क्यों याद आ रहे हैं?
Economicom के संस्करण में आपका स्वागत है। आप एसवीबी बैंक के डूबने की खबर देख रहे होंगे, क्रेडिट सुइस हालांकि दूसरी वजहों से संकट में फंसा और उसे उबारे जाने की खबर देख रहे होंगे। अमेरिका के कई सारे बैंक हिल रहे हैं, उनकी नींव हिल रही है और उस रोशनी में अमेरिका में ये जो ताज़ा बैंकिंग संकट बन रहा है, जिसको लेकर पूरी दुनिया में बेचैनी और ये माना जा रहा है कि ये लीमन क्राइसिस जैसी स्थिति बन सकती है 2008 की, इसे समझने के लिए हम एक दूसरा सूत्र पकड़ते हैं। विंस्टन चर्चिल को हम इसलिए याद कर रहे हैं कि विंस्टन चर्चिल ने, आ, ने जो बात कही थी थी दूसरे विश्व युद्ध के दौरान, अगर आज चर्चिल होते तो वो शायद मुंह की खाते। चर्चिल ने कहा था कि कुछ भी हो मगर आप इतना भरोसा कर सकते हैं कि अमेरिका सही फैसले लेगा, भले ही तमाम गलतियां कर दे, वो कई सारी गलतियां करे, लेकिन उसके बाद भी उसे सही फैसले लेना आता है। चर्चिल की टिप्पणी दूसरे विश्व युद्ध के संदर्भ में आती है। सेकेंड वर्ल्ड वार में चर्चिल आ, आ, हिटलर पूरे यूरोप को रौंद रहा था और यूरोप का एक बड़ा हिस्सा हिटलर ने कब्जा कर लिया था। चर्चिल लगातार अमेरिका को इस बात के लिए राजी करने की कोशिश कर रहे थे, फ्रेडी रूजवेल्ट को इस बात के लिए राजी करने की कोशिश कर रहे थे कि वो इस युद्ध में आएँ और यूरोप की मदद करें, पर अमेरिका में एक बड़ा समूह था जो युद्ध के अगेंस्ट था। फिर अचानक वक्त बदलता है, वक्त बदलते ही वक्त ऐसे बदलता है कि पर्ल हार्बर पर जापान का हमला होता है और जापान का हमला होते ही अमेरिका में पूरा माहौल बदल जाता है। और उसी समय विंस्टन चर्चिल इस समय, इस समय तक विंस्टन चर्चिल हार चुके थे पूरी कोशिश करके, और इस बात की संभावना थी कि अब ब्रिटेन भी हिटलर के कब्जे में आ जाएगा, जिस इस तरह से हिटलर बढ़ रहा था। पर्ल हार्बर ने पूरा माहौल बदल दिया, उधर अमेरिका में में आ, हमला हुआ। फ्रेडी रूजवेल्ट ने अपनी बड़ी जो फेमस स्पीच थी, जो सबसे परिचित स्पीच मानी जाती है, उसे दिया और उसी दौरान विंस्टन चर्चिल वहाँ पहुँच गए। अमेरिका देर आया दुरुस्त आया। उसके बाद अमेरिका ने युद्ध में हिस्सा लिया, नया गठजोड़ बना और इसके बाद की कहानी आपको हिटलर के खात्मे तक की कहानी पता है। लेकिन यहाँ ये बात दूसरी है। चर्चिल ने जो बात कही थी कि अमेरिका देर ही आएगा दुरुस्त आएगा, ये कहा जाता था, पर ऐसा अमेरिका में हर मामले में नहीं होता। अमेरिका कई मामलों में देर से भी दुरुस्त नहीं आता है, अमेरिका की व्यवस्था देर से दुरुस्त नहीं आती और वही स्थिति आज हमें बैंकों के संदर्भ में दिखाई देती है। अक्सर हम इतिहास को अगर पढ़ें, व्यक्तियों के बारे में जानें, उनके संस्मरण सुनें, उनकी उनके बारे में जानें, तो आपको पता होगा कि दुनिया में हर सफल व्यक्ति की, हर सफल मुल्क की अपनी कमजोरियां होती हैं।
होती हैं,
हर व्यक्ति सफल जित सफलताएं हैं उसकी अपनी कुछ कमजोरियां होती हैं। लेकिन अगर आप इसी इस इस पूरे पूरे कॉन्सेप्ट को, इस पूरे सिद्धांत को देशों की तरफ ले जाएं तो आपको पता चलेगा कि अगर आप देशों के लंबे इतिहास को पढ़ें, 300-400 साल के इतिहासों को पढ़ें, तो आपको दिखाई देगा कि हर मुल्क के पास नसीहतों से ना सीखने का भी अपना एक इतिहास होता है। वो दुनिया की हर देश के पास होगा होता है जहां वो अपने ही गलतियों से नहीं सीखता है और बार-बार वैसी गलतियां करता जाता है। कम से कम वित्तीय दुनिया में, फिनेंशियल वर्ल्ड में ये इतिहास बेहद रोमांचक है और ये इतिहास हमें बार-बार उन संकटों के बीच लाकर खड़ा कर देता है जो बार-बार आते हैं। और इसलिए कहा जाता है कि दुनिया में सब कुछ बदल जाए पर बैंकों के संकट हर एक दशक में आते रहते हैं।
आते रहते हैं। सर, तो अब बात बैंकिंग संकट से ही है, तो इस समय बैंकिंग संकट में अगर हम ताज़ा अपडेट देखें तो सबसे ताज़ा अपडेट जब हम Economicom रिकॉर्ड कर रहे हैं तो वहाँ हो क्या रहा है?
हाँ, अब अमेरिका के बैंकों में हो क्या रहा है आप शायद उन सुर्खियों से छनकर आपके पास नहीं आता होगा। आपके पास यही सुर्खियाँ आती होंगी कि एक बैंक को अमेरिका के पास के 11 बड़े बैंकों ने कर्ज दे दिया है, अमेरिका के नियामक सिलिकॉन वैली बैंक को बेचने की कोशिश में लगे हैं, ग्राहक मिल गया है। दरअसल अमेरिका में आ, सिलिकॉन वैली बैंक के डूबने के बाद जो छोटे और मझोले बैंक हैं उनमें भगदड़ मच गई है। अमेरिका में छोटे और मझोले बैंकों का एक बड़ा समूह है, बड़ा कुनबा है, जिसमें ऑब्वियसली गो गोल्डमैन सैक्स है, मॉर्गन स्टैनले, वेल्स फार्गो या आ, आ, या बैंक ऑफ अमेरिका जैसे बैंक नहीं आते, वो काफ़ी बड़े बैंक हैं, पर छोटे बैंकों का एक बहुत बड़ा समूह है और अमेरिका की बैंकिंग बहुत डाइवर्स है, बहुत बहुत बड़ी और विविधीकृत है, जहाँ रीजनल लेवल पर बड़े बैंक काम करते हैं। दुनिया के किसी देश में इतनी सारी बैंकिंग कंपनियाँ और इतना सारा विविधि डाइवर्सिफाइड बैंकिंग पिक्चर या स्पेस नहीं है। अब ये छोटे मझोले बैंक क्या कर रहे हैं? ये छोटे मझोले बैंक फेडरल रिजर्व के सामने कर्ज लेने के लिए लाइन में लगे हैं, आ, या वो अमेरिका का जो डिपॉजिट गारंटी कॉरपोरेशन एफडीआईसी जिसे कहा जाता है, इसके पास पहुंच रहे हैं और इससे मदद मांगने की कोशिश कर रहे हैं। सिलिकॉन वैली बैंक डूबने के बाद फेडरल रिजर्व ने क्या किया, आप चौंकेंगे। सिलिकॉन वैली बैंक डूबने के बाद फेडरल रिजर्व एक तरफ तो बाजार में ब्याज दरें बढ़ाकर पूंजी का प्रवाह रोकने की कोशिश कर रहा था, दूसरी तरफ शुभम उसने एक इमरजेंसी कर्ज की डिस्काउंट विंडो खोल दी, एक स्पेशल विंडो खोल दी इमरजेंसी कर्ज देने की, जो इन बैंकों को ही दिया जा रहा था, छोटे बैंकों को दिया जा रहा था।
खोल दी,
पिछले सप्ताह तक का आंकड़ा हमारे पास है, उस हिसाब से छोटे बैंक या अमेरिका के बैंक इससे चौवन अरब डॉलर का कर्ज ले चुके हैं फेडरल रिजर्व से अपने लिए, अपने को बचाने के लिए, डूबने से बचाने के लिए, क्योंकि अगर उनके यहाँ बैंक रन शुरू हो जाए और जमाकर्ता पैसा मांगने आने लगे तो उनके डिपॉजिट्स में पैसा नहीं है, उनके पास रिजर्व्स नहीं है और इसलिए वो ये इमरजेंसी कर्ज ले रहे हैं। यहाँ तक की स्थिति यह है कि विदेशी बैंक भी जो वहाँ मौजूद हैं वो भी इस खिड़की से साठ अरब डॉलर के आसपास का कर्ज उठा चुके हैं। तो आपके दिमाग में सवाल होगा कि बैंक इतना इमरजेंसी कर्ज क्यों ले रहे हैं, सब कुछ तो ठीक चल रहा है, उनका कारोबार चल रहा है, कर्ज दे रहे हैं, पैसा आ रहा है, उनको उनके अंदर खौफ क्या है? बैंकों में इस इमरजेंसी कर्ज की के तरफ जाने जाने की और एक कर्ज लेने की ज़रूरत उन्हें क्यों पड़ रही है? फेडरल रिजर्व जिसे बाजार में पूंजी की सप्लाई रोकनी थी, उसको अलग से एक दूसरा पाइपलाइन खोलकर बाजार में पूंजी डालने की कोशिश क्यों करनी पड़ रही है? दरअसल बैंकों के पास, छोटे बैंकों के पास रिजर्व्स नहीं बचे हैं, उनके पास रिजर्व्स नहीं है, है।
नहीं बचे,
ब्याज दर बढ़ने के बाद उनके पास अब कर्ज लेने का रास्ता भी नहीं है, क्योंकि अगर वो ब्याज बाजार में ब्याज में कर्ज लेने जाते हैं कि अपनी प्रतिभूतियां जो उनके पास हैं देने के लिए किसी तरह से, तो पाँच परसेंट तो साढ़े पाँच परसेंट से ऊपर की कर्ज दर पर उन्हें ब्याज मिलेगा, ब्याज दर पर कर्ज मिलेगा, जो कि उनके लिए, उनकी वित्तीय स्थिति के लिए फिलहाल संभव ही नहीं है कि वो इतना महंगा कर्ज ले सके।
कतई अच्छा नहीं है।
और अगर जमाकर्ता कल मांगने को आ गए, जैसा कि सिलिकॉन वैली बैंक के साथ हुआ या फर्स्ट रिपब्लिक बैंक के साथ हुआ या सिटीजन बैंक के साथ हुआ, अगर जमाकर्ता कल मांगने को आ गए तो सिलिकॉन वैली बैंक की वाली स्थिति हो जाएगी, क्योंकि एकदम बैंक रन शुरू होगी, जमा के लिए पैसा देने के लिए पैसा नहीं होगा। इसलिए फेडरल रिजर्व के दरवाजे पर कतार लगी हुई है, लाइन लगी हुई है अमेरिका के छोटे बैंकों की। इमरजेंसी डेट के जो इमरजेंसी कर्ज के ताज़े आंकड़े पिछले एक महीने में आए हैं सिलिकॉन वैली बैंक के क्राइसिस के बाद, उससे पता चलता है कि फेडरल रिजर्व और एफआईडीसी ने इस इमरजेंसी विंडो से मार्च के दूसरे सप्ताह तक 100 दोनों ने मिला लें, अगर फेडरल रिजर्व की विंडो को और एफआईडीसी को, को मान को मिला लें तो एक सौ बावन अरब डॉलर के आसपास की फंडिंग हो चुकी है इस पूरे रास्ते से। ये आप फेड और एफडीआईसी की का जो लिक्विडिटी प्रोविजन है जो, और ये स्तर 2008 के वित्तीय संकट से ज़्यादा है, ये बात ध्यान दीजिएगा।
इतना कर्ज 2008 के वित्तीय संकट में भी बैंकों ने नहीं लिया था जितना कर्ज सिलिकॉन वैली बैंकों के डूबने के बाद, बैंक के डूबने के बाद बाजार में दिखाई दे रह रहा है। ये ग्राफ आपके सामने गैपकल रिसर्च और मैक्रोबॉन्ड रिसर्च का ये आंकड़ा आपके सामने है। अब आपको ये सोचकर सब आश्चर्यचकित हो रहे होंगे, आपको आश्चर्य हो रहा होगा अगर आप ग्लोबल बैंकिंग को और दुनिया में बाजारों को करीब से पढ़ते हैं कि सब हो क्या रहा है। फेडरल रिजर्व को बाजार में पूंजी कम करनी तो पूंजी झोंक क्यों रहा है? फेडरल रिजर्व को बाजार में ब्याज दरें बढ़ाकर लोगों को कर्ज लेने के लिए लेने से रोकना है ताकि मांग ताकि मांग कम हो सके और धीमे धीमे महंगाई कम हो और ब्याज दरों में कमी हो सके। तो फेडरल रिजर्व ने तो सस्ते कर्ज का नल ही खोल दिया है, दोबारा दूसरी तरफ से सस्ता कर्ज डाल रहा है और इससे तरह से तो महंगाई कभी रुकने वाली नहीं है। तो जब हमने आपसे कहा शुरुआत में कि अमेरिका फिर से ये साबित कर रहा है, अमेरिका के नियामक, अमेरिका की सरकारें इस बात को फिर से साबित कर रही हैं कि इतिहास से हम यही सीखते हैं कि इतिहास से हमने कुछ नहीं सीखा है।
कुछ नहीं सीखा।
और ये अमेरिका के पास अपने बैंकों की विफलता का, बैंकों की विफलता के कारण आई महामंदी का का इतना इतना बड़ा और लोमहर्षक इतिहास है, लेकिन और वक्त बदलने के बाद अमेरिका के बैंक डूबते रहे, लेकिन 2008 की नसीहतें भी सात ही आठ साल बाद भूल भुला दी गई और वो टिकाऊ साबित नहीं हुई। और ध्यान रखें कि अमेरिका में जब एक भी बैंक अब डूबता है तो उसका असर आपको ऑस्ट्रेलिया के बैंकों तक दिखाई देता है, भारत के बाजारों तक दिखाई देता है। ग्लोबल इंटीग्रेटेड इकोनॉमी में किसी भी एक देश में एक बैंक का डूबना पूरी दुनिया के वित्तीय संकट को को हिला देता है, वित्तीय संकट में डाल देता है, और खासतौर से ऐसी स्थिति में जब दुनिया कई सारे सारे संकटों की धुरी पर बैठी हुई है।
क्या हो रहा है समझ लिया, क्यों हो रहा है ये समझते हैं। सर, आप लिख रहे हैं कि बैंकों के डूबने की पृष्ठभूमि डोनाल्ड ट्रंप लिख गए थे, ऐसा क्यों?
हाँ, और ये अमेरिका के इतिहास का ताजे ताजे इतिहास का भेद भेद उलझा हुआ पेचीदा पहलू है और इसे समझना ज़रूरी है क्योंकि अमेरिका के नियामक और अमेरिका की राजनीति सोचती कैसे है, एक संकट से नसीहत कैसे नहीं लेती, ये समझना ज़रूरी है कि डोनाल्ड ट्रंप कुछ ऐसा करके गए थे जहां से इस बात की आधार या उस बात उस बात की भूमिका बन गई थी या दरार खुल गई थी कि जब भी कभी ब्याज दरें बढ़ना शुरू होंगी अमेरिका के बैंक संकट में फंस जाएंगे। ऐसा क्यों हुआ? ये इतिहास से ना सीखने की जो कहानी है ये 2018 से शुरू होती है आ, और इसकी वजह यह है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ बड़े बदलाव किए थे अपने दौर में अमेरिका के बैंकिंग कानूनों में, जिनका असर हमारे सामने आता है। 2008 का, का बैंकिंग संकट को एक ही दशक बीता था, 10 साल बीते थे। आज भी दुनिया के लिए लीमैन संकट की यादें ताज़ा हैं, पर अमेरिका के नेता, अमेरिका के राष्ट्रपति, अमेरिका का प्रशासन अपनी सारी नसीहतें भूलकर फिर वापस अपनी पर आ गया, जो जो स्थिति अमेरिका के बैंक हमेशा करते रहे हैं। 2008 में याद होगा आपको, जो लोग फॉलो कर रहे हैं, 2008 में अमेरिका ने के बैंकिंग संकट के बाद अमेरिका ने अपने इतिहास का सबसे कठोर बैंकिंग कानून बनाया बनाया था, जो जिसे Wall Street Reform and Consumer Protection Act कहा जाता है। आमतौर पर इसे डॉड फ्रैंक बिल कहा जाता है, क्योंकि अमेरिका में कानून को जो लाने वाले सीनेटर और कांग्रेसमैन होते हैं उनके नाम से बिल्स को जाना जाता है। और इसे माना जाता था कि अमेरिका के इतिहास में जो पुराने बैंकिंग एक्ट्स थे उनको सबको किनारे खिसकाकर सबसे मजबूत और सबसे सख्त नियमों वाला ये कानून लाया गया था, क्योंकि लीमन संकट के बाद जो जो क्राइसिस आई थी उसके बाद अमेरिका के नियामक और सरकारें बुरी तरह कांप गए थे और उनको लग रहा था कि ये तो एक किस्म का की प्रलय जैसी बैंकिंग प्रलय जैसी आ गई है।
आ गई है।
इस कानून के तहत सख्त रखी गई थी कि सारे बैंकों को, अमेरिका के छोटे और मझोले सारे बैंक को बेहद सख्त स्ट्रेस टेस्ट से गुजरना होगा। जो बैंकिंग की दुनिया से थोड़ा बहुत भी वाकफियत रखते हैं उन्हें स्ट्रेस टेस्ट नाम शब्द की शब्द की जानकारी होगी। भारत में रिजर्व बैंक भी हर साल एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट जारी करता है जिसमें बैंकों का स्ट्रेस टेस्ट किया जाता है। बैंकों का स्ट्रेस टेस्ट एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके आधार पर उनके जोखिम का आकलन किया जाता और ये बताता है रेगुलेटर या नियामक कि कौन सा बैंक जोखिम के किस पायदान पर खड़ा है, यानी किसके लिए खतरा ज़्यादा है। अगर आंधी चली तो सबसे पहले कौन गिरेगा, तूफान आया तो सबसे पहले कौन डूबेगा और उसके डूबने का खतरा कितना है।
कौन डूबेगा?
इस स्ट्रेस टेस्ट की नियमन नियम के लिए बहुत सख्त नियम बनाए गए थे डॉड फ्रैंक बिल में, जो जो बैंक जो लीमन क्राइसिस के बाद आया था। और इस इसके बाद लगभग 10 साल तक शुभम अमेरिका के सारे बैंक के संकट इस सख्त नियमों में बंधे रहे। फेडरल रिजर्व और बाकी जो रेगुलेटर्स थे वो बैंकों की के का स्ट्रेस टेस्ट करते रहे और उनके अंदर खतरे की संभावना होने पर लाल झंडियां दिखाते रहे। आज जब हम कोसते हैं, बिसूरते हैं कि सिलिकॉन वैली बैंक के बारे में किसी को कुछ पता नहीं था, जानकारी नहीं था, ऐसा नहीं था। फेडरल रिजर्व ने भी बताया था, लेकिन ये जो कानून बदला था उसके बाद वो स्ट्रेस टेस्ट की संभावनाएं खत्म हो गई थी, बदलाव हुआ था। अमेरिका के राष्ट्रपति घोषित तौर पर जब डॉड फ्रैंक डॉड फ्रैंक बिल पारित हो रहा था, अगर आप पुरानी रिपोर्टिंग्स देखें अमेरिका के अखबारों में, मीडिया में, तो आपको याद होगा कि जब डॉड फ्रैंक बिल पास हो रहा था तब अमेरिका के राष्ट्रपति ने इस कानून को ही डिजास्टर कहा था। उन्होंने कहा था डिजास्टर लाए, ये बैंकिंग को तबाह कर देगा, देश के उद्योगों को ख़त्म कर देगा। तो वो इस पूरे कानून को, यानी बैंकों को पारदर्शिता की सख्ती में बांधने के शुरुआती रूप से विरोधी थे और उनकी पार्टी रिपब्लिकन पार्टी भी उनके पक्ष में, इस बात के पक्ष में थी कि ये इतना सख्त कानून बैंकों के लिए नहीं चाहिए।
हम्म।
2018 में जब वो आए तो उन्होंने इस कानून के कई प्रावधानों को वापस ले लिया, इसको सख्त करने का कानून, इसको सख्त की सख्ती के कानूनों कानूनों को बदलने का एक कानून मंजूर किया। रिपब्लिकन पार्टी, चूंकि हमने कहा कि उनकी पार्टी भी ये नज़रिया रखती थी कि सरकार पर अगर बैंकों पर एक सीमा से ज़्यादा सख्ती करेगी तो कारोबारी पूंजी मिलना मुश्किल हो जाएगी। अमेरिका की पूरी अर्थव्यवस्था सस्ती पूंजी पर चलती है। रिपब्लिकन पार्टी राजनीतिक रूप से बैंकों से ज़्यादा से ज़्यादा सस्ती पूंजी बाजार में छोड़ने के पक्ष में रहती है, जिससे कि उद्योगों को सस्ती पूंजी मिल सके और, और उद्योगों में बढ़ोतरी हो सके। जबकि ये पूरा का पूरा कानून उद्योग बैंकों पर ऐसी सख्तियां लगाता था जिससे कि उनके हिसाब किताब और उनकी बैलेंस शीट, उनके रिजर्व्स की गणनाएं बेहद सख्ती के साथ की जाती थी और जिससे उन्हें बाजार में कर्ज देने देने में तमाम शर्तों शर्तों का पालन करना पड़ता था। ट्रंप ने दरअसल ट्रंप ने 2017 से, कानून तो 2018 में पास हुआ, इतिहास में जाएं तो ट्रंप ने ये जो इस कानून के के नाखून दांत थे उन्हें उखाड़ने की, इसकी ताकत कम करने की कोशिश 2017 से शुरू कर दी। एक उस समय अमेरिका के के अखबारों में बड़ी सुर्खियां थीं जो शायद भारत में उस समय तक नहीं आई। बैंक ट्रंप ने क्या किया, ट्रंप ट्रंप ने रेंडल कॉल्स को फेडरल रिजर्व में पहला बैंकिंग सुपरविजन वाइस चेयरमैन बनाया। रेंडल क्वाल्स की नियुक्ति फेडरल रिजर्व में अपनी तरीके की पहली नियुक्ति थी। इससे पहले तक फेडरल रिजर्व में कोई सुपरविजन वाइस चेयरमैन नहीं बनाया गया था। क्वाल्स पहले आदमी थे जिन्हें डोनाल्ड ट्रंप ने अपने अपनी तरफ से वहां पर बिठाया था। इशारा ये माना गया फेडरल रिजर्व के लिए और अमेरिका के बैंकिंग सिस्टम के लिए इशारा माना गया कि ट्रंप ये चाहते थे कि फेडरल रिजर्व के चेयरमैन के अधिकार थोड़े सीमित रहें और एक वाइस चेयरमैन आ जाए जो कि बैंकों के सुपरविजन और निगरानी के की जो सख्ती शुरू हुई उसे थोड़ा रिलैक्स करे, उसे थोड़ा कम करे करे। आ, इसके बाद क्वाल्स के बारे में सबको पता है, अगर आप सर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्वाल्स एक प्राइवेट फंड मैनेजर थे और जब सत्ता परिवर्तन हुआ और जब ट्रंप सत्ता से बाहर गए तो 2021 में उन्होंने इस्तीफा दिया था। इसके तुरंत बाद 2018 में ट्रंप की सरकार ने डॉड फ्रैंक कानून में अमेंडमेंट्स मंजूर किए, संशोधन लेकर आई ट्रंप की सरकार और कानून में संशोधन मंजूर किए गए। तो सबसे बड़ा बदलाव क्या था? सबसे बड़ा बदलाव ये था कि जोखिम के आकलन के लिए बैंकों के जो कारोबार की सीमा थी, जो जो उनकी एसेट्स की की सीमा थी, उसे बढ़ा दिया गया था। तब तक 50 अरब डॉलर तक के कारोबार वाले बैंक भी स्ट्रेस टेस्ट से गुजरते थे। तो 50 अरब डॉलर तक के कारोबार वाले नहीं, छोटे तक, मझोले मझोले से छोटे तक के बैंक्स को बहुत सख्ती से पारदर्शिता के नियमों का पालन करना पड़ता था, क्योंकि 2008 की आ, की नसीहतें ताज़ा थीं और उसके कारण कारण उन्हें बेहद सख्त ट्रांसपेरेंसी नियमों में डाला जाता था आ, और इनके डूबने के संकट को पहचानने की कोशिश की जाती थी। ट्रंप के संशोधन ने इनकी सीमा बढ़ाकर 250 अरब डॉलर कर दी, 250 अरब डॉलर कर दी और इस बदलाव से करीब एक दर्जन से ज़्यादा छोटे और मीडियम साइज के जो बैंक्स थे वो स्ट्रेस टेस्ट और जोखिम की सुरक्षा देने वाली गारंटी के जो नियम थे कानून के, उससे वो बाहर हो गए। 2010 में जब ये वॉल स्ट्रीट में ये जब कानून आया था तो वॉल स्ट्रीट के बहुत सारे लोगों ने इस पर सवाल उठाया था और ये कहा था कि बेहद सख्त कान, कानून है। बैंकिंग उद्योग शुरुआत से, इसके आने के बाद से ही इसके खिलाफ लॉबिंग कर रहा था, बराक ओबामा के पीरियड से भी कि बैंकों को इतनी सख्त नियमों में बांधा जाएगा तो उनके कारोबार आसानी से कैसे होंगे।
लॉबिंग कर रहा था,
आ, इसमें एक दिलचस्प किस्सा ये है कि आ, इस कानून को बदलने की सिफारिश करने वालों में सिलिकॉन वैली बैंक के तब के सीईओ ग्रेग बेकर भी थे। ग्रेग बेकर जिस जिनका बैंक डूबा है वो ग्रेग बेकर भी इस कानून को बदलने की तैयार, मतलब उस कानून को बदलने की सिफारिश करने वाले जो लोग थे, जो जो डॉड फ्रैंक बिल का के अगेंस्ट थे, उसमें ग्रेग बेकर बेकर भी थे।
वो खुद ही तैयारी कर रहे थे।
अब हुआ ये कि जैसे ही नियम बदला गया उसके बाद अमेरिका में बैंकों के रेगुलेशन को लेकर एक बड़ा वैक्यूम बन गया, एक बड़ा शून्य कायम हो गया जो कि छोटे और मझोले बैंकों को पर उतनी सख्त प्रूडेंशियल नॉर्म्स नहीं लगाता था। दो हज़ार अठारह आठ के संकट से पहले अमेरिका में बैंकिंग के रेगुलेशन को लेकर काफ़ी असमंजस रहता था शुभम, क्योंकि फेडरल रिजर्व के साथ कई सारे और भी दफ्तर थे जो बैंकों पर काम करते थे। भारत में भी ऐसा ही दिखता था शुरुआत में।
एक ऑफिस ऑफ थ्रिफ्ट सुपरविजन था जो बचतों का सुपरविजन करने वाला ऑफिस है, वो भी बैंकों पर ध्यान रखता था। डिपॉजिट गारंटी कॉरपोरेशन है जो बैंकों के डूबने की स्थिति में डिपॉजिटर्स के पैसे की गारंटी सुनिश्चित करता है, एक वो भी रेगुलेटर था जिस पर ध्यान रखता था। करेंसी रेगुलेटर भी है जो बैंकों बैंकों पर निगाह रखता था। शेयर बाजार का जो नियामक है एसईसी सिक्योरिटी एक्सचेंज कॉरपोरेशन, वो तो पहले से ही था। और इसके अलावा कमोडिटी रेगुलेटर भी मिलकर काम करते थे। लेकिन 2018 में आ, में, में आ, इस में से 2008 के कानून के बाद ये सारी व्यवस्था काफ़ी चुस्त हुई और बैंकों को काफ़ी सख्ती से नियमों में बांधा गया। अब 2018 में कानून के संशोधन के बाद पहला संकट आया है और पहला संकट आया है तो अमेरिका के सारे नियामकों में गहरी अफरा तफरी मची हुई। कौन जिम्मेदारी लेगा इसकी, ये जो हो रहा है? फेडरल रिजर्व जिम्मेदारी लेगा कि ऑफिस ऑफ थ्रिफ्ट इसका की जिम्मेदारी लेगा या इसकी जिम्मेदारी फेडरल डिपॉजिट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन की है?
बिल्कुल सर, ये तो कर रही थी सरकारें, ट्रंप कर रहे थे, आ, किसी को लेकर आ रहे थे, सरकार में इंट्रोड्यूस करा रहे थे, लेकिन नियामक क्या कर रहे थे? नियामक कहाँ खोए थे, कहाँ सोए थे?
नियामकों की सबसे बड़ी गलती यहाँ पर यह कि नियामकों ने आ, ने चूंकि रेगुलेशन से बाहर थे तो स्वाभाविक सी बात है, ये बात अभी आ, अमेरिका में फेडरल रिजर्व के ने जो अपनी हियरिंग है अमेरिकन कांग्रेस के सामने, उसमें भी ये बात कही और स्वीकार की है। दरअसल ये था कि नियामकों ने कुछ चीज़ें देखी जिन्हें शायद अनदेखा किया या नहीं बताया या ध्यान नहीं दिया उसके ऊपर। नियामकों को ये बात नज़र नहीं आई कि कि चार साल में सिलिकॉन वैली बैंक की जो एसेट्स थी वो चार गुना बढ़ गई एकदम तेज़ी से, कर्ज के कारण और कारोबार के कारण। आ, क्योंकि आ, बैंकों को, नियामकों को इस बात पर चिंता होनी चाहिए थी, नियामकों को ये सोचना चाहिए था कि ये आ, बैंक जिस जिन कार जिन कंपनियों के साथ कारोबार करता है वो सब स्टार्टअप कंपनियां हैं जिनके बिजनेस मॉडल भविष्य में मुनाफों पर केंद्रित हैं, अभी वो कैश बर्निंग मॉडल है और इसमें आ, इनका इन पर इनके साथ कारोबार करने पर जो जोखिम थे वो सामने दिखाई देने चाहिए थे। नियामकों को ये पहले से पता था कि महंगाई बढ़ने के साथ बाजार में ब्याज दरें बढ़ेंगी तो इन मझोले बैंकों पर गहरा खतरा खड़ा हो सकता है। नियामकों ने ये नहीं बताया, ये नहीं देखा कि एसवीबी बैंक जैसे बैंकों के जो सिलिकॉन वैली बैंक था इसके चौरानवे परसेंट डिपॉजिट एफडीआईसी की के परव्यू से बाहर थे। यानी अगर बैंक में सौ रुपये का डिफॉल्ट डिपॉजिट था उसमें छः रुपये के डिपॉजिट पर ही केवल गारंटी थी, जो एफडीआईसी से आपको ढाई लाख डॉलर की गारंटी मिलती है बैंक के डूबने की स्थिति में अगर जमा खत्म हो जाता है आपका तो उसके बदले।
गारंटी दी।
और इसलिए ये वजह थी कि जब चौरानवे परसेंट के आसपास डिपॉजिट एफडीआईसी के दायरे से बाहर थे तो 48 घंटे में बैंक को बंद करना पड़ा। तत्काल एफडीआईसी ने रिसीवर बिठाया और इसे बंद कर दिया। हुआ ये कि जब नियम बदले तो जो जो मिड साइज बैंक थे वो बाजार में सस्ती पूंजी की मदद से, कोविड के दौरान सस्ती पूंजी की मदद से, उससे पहले 2008 से जो सस्ती पूंजी आ रही थी उसकी मदद से 2018 के बाद जोखिम बढ़ाते चले गए। उन्होंने और ज़्यादा रिस्क लेना शुरू कर दिया। हमने इस पर विस्तार से एक बार बात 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 की है अपने इकोनॉमिकम में कि एसवीबी बैंक जैसे बैंक फंड बनाकर स्टार्टअप्स को फंड कर रहे थे, स्टार्टअप्स में इक्विटी खरीदने वाले को फंड कर रहे थे, जिसको हमने हमने एक विस्तार से, से एक इकोनॉमिका में चर्चा की है। अब बैंकों के की समस्या शुभम है कि बैंकों के कारोबार बहुत परतदार होते हैं, बहुत एक दूसरे से गुथे हुए बिने होते हैं।
होते हुए
कोई बैंक अकेला काम नहीं करता, बैंक एक पूरे इकोसिस्टम के साथ काम करते हैं, उसके उसके साथ उसके कर्जदार जुड़े होते हैं, दूसरे बैंक जुड़े होते हैं, दूसरे तरीके की वित्तीय संस्थाएं जुड़ी होती हैं। तो जैसे ही एक बैंक डगमगाता है वैसे ही बीमारी कई बैंकों में फैल जाती है। और बैंकों के इतिहास में, बैंकों के संकटों के इतिहास का ये बड़ा स्थायी सा स्वभाव है कि एक बैंक अकेला नहीं डूबता, वो अपने साथ कई कई जगह कई असर करके के, के ख़त्म करता है। अब जब डिपॉजिटर्स बैंकों से पैसे निकाल रहे हैं तो उनके पास पर्याप्त रिजर्व नहीं है। अब जैसे फर्स्ट रिपब्लिक बैंक को ही, को ही लें, इसका संकट नहीं सुधरा। ग्यारह बैंकों ने मिलकर तीस अरब डॉलर इस बैंक में लगाए, लेकिन ये माना जाता है कि ये भी करना, ये भी एक ही बार हो पाया, इसके बाद इसकी कोई उम्मीद बनती नहीं दिखाई थी। गेवकेल रिसर्च ने की ने एक रिपोर्ट की और उस रिपोर्ट में ये बताया कि बैंकों ने ये मदद फेडरल रिजर्व के कहने पर की। बड़े बैंकों ने तीस अरब डॉलर का डिपॉजिट फर्स्ट रिपब्लिक बैंक को सिर्फ इसलिए दिया कि उसके पास रिजर्व तैयार हो सके कि कल अगर बैंक रन शुरू होती है, डिपॉजिटर्स पैसा मांगने के लिए दौड़ते हैं तो बैंक के पास पैसा लेना चाहिए। लेकिन बैंकों ने इसके साथ यह भी कहा है, ऐसा माना जा रहा है इन बड़े बैंकों ने कि 120 दिन तक ही ये बचत उसमें रखेंगे, वो 120 दिन से ज़्यादा ये पैसा फर्स्ट रिपब्लिक बैंक में नहीं रोका जाएगा।
नहीं रखेंगे।
यानी फर्स्ट रिपब्लिक बैंक को 120 दिन तक का तो रिजर्व मिल रहा है, पर उसके बाद उसे अपने स्रोतों से, बॉन्ड मार्केट से, बाकी जगह से या फिर फेडरल रिजर्व से कर्ज लेकर अपना, अपने रिजर्व तैयार करने पड़ेंगे। अब इसीलिए जब ये पैसा जाता है तो छोटे बैंकों के रिजर्व में कोई बढ़ोतरी नहीं हो रही और इसी यही जब बचत तेजी से घट रही है, जमा भी तेजी से घट रही है, तब इमरजेंसी कोशिशें ही उनके आ, सामने हैं। ये आप एक चार्ट आपके सामने देखिए कि आ, जो बैंकों के डिपॉजिट्स है, चूंकि डिपॉजिट्स पर ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देने की स्थिति में नहीं है और बैंक अगर नए डिपॉजिट आकर्षित करना चाहें तो उन्हें ज़्यादा ब्याज दर देनी पड़ेगी, जो उनकी बैलेंस शीट के हिसाब से से संभव नहीं है। जैसे हमने शुरुआत में बताया कि उनके लिए नया कर्ज लेना भी संभव नहीं है। इसलिए आपको आ, अमेरिका में शेयर बाजार में बैंकों को लेकर इतना पैनिक दिख रहा है, क्योंकि बैंकों के पास के रिजर्व्स नहीं है और उनके पास नए संसाधन पूंजी लाने की संभावना नहीं है और पूंजी उन्हें केवल फेडरल रिजर्व से कर्ज के जरिए ही मिल सकती है। दूसरी है कि बैंकों ने अमेरिका के जिन बॉन्ड्स में पैसा लगाया था उनकी कीमत घट रही है। आमतौर पर बॉन्ड मार्केट में यही होता है, जब ब्याज दरें बढ़ती हैं तो बॉन्ड सस्ते होते हैं। तो एक तरफ तो बैंकों से डिपॉजिट्स निकल रहे हैं क्योंकि उनके पास रिजर्व नहीं है, बैंक पैसा निकल रहा है, और दूसरी तरफ बैंकों का जो निवेश है उस पर उन्हें बेटर रिटर्न नहीं मिल रहा है, उन्हें नुकसान आ, आ, हो रहा है। और इसलिए जो हमने आपको शुरुआत में बताया, ये देखिए स्मॉलर बैंक्स की, छोटे बैंक्स के रिजर्व्स की पोजीशन का चार्ट देखिए आपके सामने दिखाई दे, दे रहा है कि, कि आ, छोटे बैंकों के अमेरिका में रिजर्व्स कितनी तेज़ी से गिरे हैं। और इसलिए अब सारे बैंक्स जो छोटे बैंक हैं वो फेडरल रिजर्व के सामने उनके दरवाजे पर झोली फैलाए खड़े हुए हैं।
क्योंकि जब तक बचे हैं तब तक बचा लिया जाए, जितना इमरजेंसी फंड मिल सके, जब तक उनके पास नई पूंजी का विकल्प बने तब तक बचा लिया जाए।
बचा लिया जाए।
आप ध्यान दें कि बैंक अमेरिका में शुभम बैंकों के शॉर्ट टर्म कर्ज इतनी नई ऊंचाई पे पहुंच चुके हैं। शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग बैंकों ने लेने की कोशिश की। एसवीबी बैंक के बारे में आपको याद होगा कि एसवीबी बैंक डूबने का ट्रिगर वहीं से निकला था जब ये पता चला था कि एसवीबी बैंक ने शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग की कोशिश की है, नया कर्ज शॉर्ट टर्म लेने की कोशिश की, और वहीं से बाजार को पता चला कि इस बैंक के भीतर कुछ आ, आ, कुछ गड़बड़ है। अब महंगा कर्ज महंगा है तो शॉर्ट टर्म कर्ज भी महंगा है, और इसलिए बैंकों की प्रॉफिटेबिलिटी को लेकर गहरे सवाल है।
सर, अब एक तरफ आप कह रहे हैं कि बैंक स्पेशल विंडो खोल के कर्ज सस्ता कर रहे हैं, दूसरी तरफ फेडरल रिजर्व महंगाई से लड़ने के लिए कर्ज महंगा कर रहा है, तो ये दुविधा में फेडरल रिजर्व क्या करेगा?
फेडरल रिजर्व बुरी तरह फंस गया इस परिस्थिति में। फेडरल रिजर्व को ये को संभावना तो रही होगी, जानकारी तो रही होगी, पर फेडरल रिजर्व को को ये नहीं पता होगा कि ऐसे समय ये संकट आएगा जब इस संकट को, इस तरीके के संकट को बढ़ाने वाले सारे कारक मौजूद हैं। ये लगभग वैसी वैसी ही परिस्थिति है कि एक तो पानी बरस रहा था, ऊपर से आप बगैर छाते के बाहर निकल गए वो, और आपको पता नहीं था कि बाहर आगे बाहर पानी बरस रहा है, या फेडरल रिजर्व को जानकारी थी कि बैंकों के रिजर्व की स्थिति थी, लेकिन उसे ब्याज दर बढ़ाना पड़ रहा था। वो जिस मोर्चे पर लड़ाई लड़ रहा था वो मोर्चा था बैंकों में कम से कम कर्ज जाए, महंगाई कम हो, ब्याज दरों में कम हो। दूसरी तरफ बैंकों में दूसरा संकट आ गया। अब इस समस्या का समाधान क्या है? फेडरल रिजर्व गहरी दुविधा में फंसा है। समाधान यह है कि यह कि फेडरल रिजर्व ब्याज दरों में कमी कर दे। कमी कर देगा तो बैंकों से डिपॉजिट्स का आउटफ्लो रुकना रुक जाएगा, बंद हो जाएगा। बैंकों के जो मार्क टू मार्केट लॉसेज हैं जो उनके बॉन्ड में दिखाई दे रहे हैं उनमें कमी होने दिखाई देगी, तो बाजार को उनकी बैलेंस शीट थोड़ी सी हरी बेहतर दिखाई देने लगेगी और एक ट्रस्ट बनना शुरू होगा, बैंकों में पैसा आना शुरू होगा।
नहीं, नहीं।
और जब आ, दूसरी तरफ ये कि दूसरी तरफ से महंगाई रोकनी है और ब्याज दरों में बढ़ोतरी करनी है, क्योंकि दो परसेंट पे महंगाई लानी है। अभी तो महंगाई अमेरिका में रिकॉर्ड ऊंचाई पर बनी हुई है और एक साल से अमेरिका में ब्याज दरों में बढ़ोतरी के बाद ना तो मंदी आ रही है ना महंगाई थम रही है। तो अब बैंक की समस्या ये ब्याज दरें पाँच फीसदी से ऊपर पहुंच चुकी। अब बैंक ने इस फेडरल रिजर्व ने इस दुविधा में अंततः दूसरा वाला विकल्प चुना। अभी जो ताजी फेडरल रिजर्व की बैठक हुई उसने फिर 25 बेसिस पॉइंट की आ, की ब्याज दरों में बढ़ोतरी का ऐलान कर दिया। यानी फेडरल रिजर्व रिजर्व बैंकों को अप एक हाथ से से मदद देना चाहता है और दूसरी तरफ से महंगाई से लड़ाई जारी कर रखना चाहता है। अब ऐसे मामले में फेडरल रिजर्व के हाथ से बाजी फिसल रही है, क्योंकि दोनों काम एक साथ नहीं हो सकते। आप एक तरफ बाजार बाजार से लिक्विडिटी खींचें और दूसरी तरफ बाजार में नई पूंजी छोड़ दें, ये होना संभव नहीं है। इसलिए 2008 की यादें लोगों के दिमाग में आ रही हैं।
एक और महत्वपूर्ण बात यह कि लोग ये मान रहे हैं कि अगर फेडरल रिजर्व अब ब्याज दरों में कमी शुरू भी करता है तो पता नहीं उसका कितना फायदा होगा कि नहीं होगा, क्योंकि लोगों को 2008 का एक प्रसंग याद आ रहा है, जब 2008 में बेयर स्टर्न्स बैंक पहली बार डूबा था तो फेडरल रिजर्व ने ब्याज दरों में कमी शुरू की थी, पर उसका कोई फायदा बाजार को नहीं मिला, क्योंकि बैंक इस तरह से लड़खड़ा चुके थे और इस तरह से खिसक चुके थे संकट की तरफ कि आ, मार्च में बेयर स्टर्न्स डूबा और छः महीने बाद सितंबर में लीमन बैंक भी डूब गया था।
होगा लीमन डूब।
तो ऐसी स्थिति में फेड के हाथ से बाजी फिसल रही है और इसलिए अमेरिका के इस बैंकिंग संकट पर दुनिया की निगाहें बहुत करीब से लगी हुई हैं।
सर, लीमन से हमने कुछ नहीं सीखा और एसबीबी डुबो लिया। अब एसबीबी के डूबने से क्या कुछ सीखेंगे, क्या कुछ कानून बनाने वाले क्या करेंगे?
अमेरिका की की जो राजनीति है वो बड़ी बड़ी विभाजित है और अमेरिका में ये मुश्किल होता है कानून बनाना। हालांकि अगर वापस लौटें कानून बनाने वालों की तरफ, क्योंकि ट्रंप के कानून के बदलाव ने इस संकट की भूमिका तैयार की थी जो ब्याज दरों में बढ़ने के साथ सामने आ गया। अब ट्रंप और रिपब्लिकन्स की सरकार ने नियामकों की ताकत कम कर दी थी और अब अमेरिका के लाखों डिपॉजिटर्स की पूंजी संकट में फंसी हुई, जिसे बचाने की कोशिश है। अब समस्या ये कि अमेरिका में अगर बाइडन सरकार पुराने डॉड फ्रैंक कानून को वापस लेकर आती है जो उस समय बनाया गया था और उतनी ही सख्ती वापस लाती है, तो ये अभी आसान नहीं होगा, कठिन होगा, क्योंकि अमेरिका की, आ, की का जो हाउस है, जो रिप्रेजेंटेटिव हाउस है, उसमें रिपब्लिकन पार्टी के पास बहुमत है और वही पार्टी डॉड फ्रैंक कानून को बदल चुकी है 2018 में। तो राजनीतिक रूप से अब रिपब्लिकन पार्टी इस कानून के अगेंस्ट थी, इसी कानून को वापस लाने के लिए राजनीतिक रूप से से पार्टी को एक बड़ा शिफ्ट लेना पड़ेगा, एक बड़ा पॉलिटिकल रुख बदलना पड़ेगा जिसके अगेंस्ट वो वोट कर चुकी है।
हम्म।
और इसलिए नियामकों की तरफ से कोई बहुत बहुत संतोषजनक या बहुत दूर तक के की रणनीति नहीं दिखाई दे रही है। अगर आप जेनेट येलन के की के भाषण, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस पढ़ें गंभीरता से, एक एक लाइन पढ़ें और बिटवीन द लाइंस मतलब समझने की कोशिश करें, या जो फेडरल रिजर्व के अधिकारियों की हाउस के सामने टेस्टिमोनी चल रही है उसे समझने की कोशिश करें, तो वो ये मान रहे हैं कि ऐसी परिस्थिति में या तो कानून बदल कर सख्ती की जाए, लेकिन तब भी जो हो चुका है उसे वापस लौटाना मुश्किल है क्योंकि वो नुकसान की तरफ बढ़ रहा है।
नहीं ले
तो तात्कालिक तौर पर यही कोशिश है कि जितनी जितनी भी पूंजी जुटाकर इन बैंकों को दी जा सके और जब तक ये सर्वाइव कर सके तब तक उनको सर्वाइव कराया जाए।
उनको कराया जाए,
और एक एक करके, बस फर्क पिछली बार से इतना है 2008 से कि फेडरल रिजर्व कॉरपोरेशन ने डूबने वाले बैंकों को पहचान लिया है और उनके लिए ग्राहक ढूंढने की कोशिश शुरू हो गई है, उन्हें मदद पहुंचाने की कोशिश शुरू हो गई है, उन्हें पूंजी देने की आ, कोशिश शुरू हो गई है।
कोशिश शुरू कर दी।
दरअसल फिलहाल अमेरिका को एक मंदी चाहिए, जब तक मंदी नहीं आएगी तब तक ब्याज दरें कम नहीं होंगी और ब्याज ब्याज दरें जब ब्याज दरें बढ़ती रहेंगी एक सीमा तक तभी मंदी आएगी। और अब फेडरल रिजर्व और अमेरिका की अमेरिका के नियामक अमेरिका की सरकार यानी व्हाइट हाउस और फेडरल रिजर्व ऐसी दुविधा में है कि वो अर्थव्यवस्था में मंदी लाने के लाने लाने के लिए ब्याज दरें बढ़ाते रहें या बैंकों को डूबने से बचाएं। तो अभी जो परिस्थिति है उस परिस्थिति में कोई दिशा नहीं दिखती। अभी स्थिति यह है कि तात्कालिक स्थिति पर केस टू केस बेसिस पर जो जो परिस्थिति है उसमें में निवेश की में बैंकों को मदद दी जाए। लेकिन ये एक किस्म की सेल्फ डिफीटिंग स्ट्रेटजी है। जितना इमरजेंसी फंड बैंकों में डाला जाएगा, बाजार में ब्याज दरें बढ़ाने की प्रक्रिया उतनी ही लंबी चलती जाएगी, क्योंकि जो आप जिसे आप खत्म करना चाहते हैं उसको दूसरे रास्ते से अगर बढ़ा रहे हैं तो जब तक वो पूंजी नहीं रुकेगी तब तक बाजार में ब्याज दरें बढ़ाने की प्रक्रिया जारी रहेगी।
हम्म।
और ये इस परिस्थिति में में अमेरिका की बैंकिंग खड़ी हुई और उसके असर हमें पूरी दुनिया पर दिखते हैं।
तो क्या हुआ, क्यों हुआ, आगे क्या हो सकता है, ये सब कुछ आपने अमेरिका के बैंकिंग संकट के बारे में आज जान लिया। सर अब बारी सवाल जवाबों की। पहला सवाल वेद जी का आया। वेद जी कह रहे हैं कि आरबीआई के पास सोना है इतना सारा, फिर केंद्रीय बैंक बॉन्ड पर अच्छा ब्याज क्यों नहीं देता?
रिजर्व बैंक सोने का का निवेश आ, में निवेश है, सोने का रिजर्व सिक्योरिटी के आधार पर बनाता है। और आपको पता है कि सो, अब सोना ना तो मुद्राओं का आधार है, ना ना करेंसीज के वैल्यूएशन का आधार है। दुनिया के बैंक सोना इसलिए खरीद रहे हैं क्योंकि वो किसी भी स्थिति में अगर उनके फॉरेक्स रिजर्व में तेज गिरावट आए, उनकी करेंसी में तेज अवमूल्यन हो, तो उसके लिए उनके पास सिक्योर्ड रहे। तो उसका कोई सीधा रिश्ता बॉन्ड पर मिलने वाले रिटर्न से नहीं है। भारत में बॉन्ड पर या पर मिलने वाला रिटर्न तो भारत सरकार के कर्ज की परिस्थिति पर और बाजार में महंगाई पर निर्भर करता है, और वो रिटर्न फिलहाल इस समय तो अच्छा ही है। अगर आप निवेशकों के नज़रिए से देखें तो वो दौर था जब छः परसेंट पाँच परसेंट का रिटर्न हुआ करता था, लेकिन इस समय तो भारतीय बाजार में सरकारी बॉन्ड पर भी सात साढ़े सात सवा सात फीसदी के आसपास का रिटर्न मिल ही रहा है।
मिलेगा। दूसरा सवाल सर अलका जी का है। अलका जी ये जानना चाहती हैं कि बेमौसम बरसात की रोशनी में अगले साल महंगाई की कैसी तस्वीर बनती देख रहे हैं आप?
आ, कई सारे फैक्टर महंगाई को लेकर एक साथ काम कर रहे हैं। बेमौसम बरसात की स्थिति में अनाज में के उत्पादन में गिरावट का रिस्क है। बाजार में गेहूं की कीमतें और ऊपर बनी हुई हैं। माना जा रहा है कि बाजार में जो गेहूं आएगा भी इस बेमौसम बरसात के बाद उसकी क्वालिटी ख़राब होगी, यानी अच्छी क्वालिटी की गेहूं की कीमत और ऊपर जा सकती है। इसके अलावा दो तीन और महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। बिजली की दरों में बढ़ने का बढ़ने की संभावना है, दूध की कीमतों में बढ़ोतरी की संभावना है, ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों ने अपने प्राइसेस बढ़ा दिए हैं, मेडिसिन की की प्राइसेस बढ़ने वाली हैं, सर्विसेज की इन्फ्लेशन ज़्यादा जिद्दी दिखाई दे रही है ताज़े आंकड़ों के हिसाब से, थोड़ा बहुत मैन्युफैक्चरिंग इन्फ्लेशन में कमी आई है। इसलिए महंगाई का महंगाई को लेकर अभी फ़िलहाल अगले छः महीने तक महंगाई में किसी बड़ी गिरावट की, कटौती की उम्मीद नहीं है। और यही वजह है शुभम कि सारे दुनिया के विशेषज्ञ या जो एजेंसियां हैं, चाहे वर्ल्ड बैंक हो या आईएमएफ हो या भारत की एजेंसियां हों, वो अगले साल भारत के आर्थिक विकास दर के आकलनों को छः फीसदी पर ही सीमित कर रहे हैं, और जिसमें सबसे बड़ी चुनौती महंगाई रहने वाली है।
आगे बढ़ते हैं सर, अब इनकम के खाने में क्या खास है आज?
इनकम के खाने में सब तो बहुत कुछ हुआ और अगर आप मनी Money9 से जुड़े हुए हैं और अगर आप नहीं जुड़े हैं तो जुड़िए, क्योंकि इनकम के खाने में जो भी हो रहा है पर्सनल फाइनेंस में आपके आसपास, हम उसे बहुत तौर अलग अलग तरीकों से अलग अलग कार्यक्रमों के जरिए, डॉक्यूमेंट्री के जरिए, कॉमिक के जरिए, सवाल जवाब के जरिए आपके पास तक लेकर आते हैं। बजट जब आया था तब ऐसा कुछ नहीं हुआ था, बजट में आपकी में सरकार ने कोई बड़े बदलाव नहीं किए थे, पर बजट पारित हुआ तो एक दूसरा ही बजट हमारे सामने आया जिसने निवेश का पूरा तौर तरीका बदल दिया, जिसने डेट म्यूचुअल फंड्स पर नए तरीके के टैक्सेशन के नियम लगा दिए और भी बहुत सारे बदलाव किए गए। आपके अगर आप डेट म्यूचुअल फंड में निवेश करते हैं तो आपके लिए क्या रास्ता है, आप क्या उससे निकल जाना चाहिए, आपको निवेश करना चाहिए, कैसे आपके ऊपर असर करेगा और इसका असर बैंक डिपॉजिट्स पर क्या पड़ेगा, आपके रखे हुए बैंक के एफडी पर पड़ेगा, कितना पड़ेगा, क्या बीमा बेहतर हो जाएगा डेट म्यूचुअल फंड से। सैकड़ों सवाल हमारे आसपास तैर रहे हैं, रोज़ हमारे न्यूज़ रूम में इस तरीके के सवाल आते हैं, लोगों के फ़ोन आते हैं और इसलिए अगर Money9 के ऐप पर जाइए और एक पूरी सीरीज़ है कार्यक्रमों की अलग-अलग जगह जिसे आप समझ सकते हैं, हेलो Money9 में जाकर अपने सवाल पूछ सकते हैं। हमने विस्तार से इस पूरे गुत्थी को समझाने की कोशिश की है कि अब ऐसी परिस्थिति में आपके लिए एफडी बेहतर है, बीमा में पैसा लगाना बेहतर है या डेट म्यूचुअल फंड में निवेश करना बेहतर है।
और आपको इन प्रोग्राम के लिंक जिनका अंशुमान जी ने जिक्र किया, इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के बॉक्स में नीचे मिल भी जाएंगे। सर आगे बढ़ते हैं, किस्सों के सिक्के में क्या कहानी है इस बार?
बात अमेरिका की आ, की आ, बैंकिंग से आ, शुरू हुई थी, तो किस्सों के सिक्के में इस बार हम बात अमेरिका की बैंकिंग की करेंगे और हम आपको उस नियामक का किस्सा सुनाएंगे जिस नियामक को अमेरिका के बैंकों में निवे में बचतकर्ताओं की के संकट से उबारने की जिम्मेदारी दी गई थी। बड़ी अनोखी और अजीबोगरीब परिस्थितियों में बना था अमेरिका का federal deposit insurance corporation FDIC। इसे बनाने के लिए कैसी जद्दोजहद हुई थी और कहां से ये बना था, और एक और रहस्य इस किस्सों के सिक्के में आपको पता चलेगा कि अगर आपको लगता है कि अमेरिका में जो में 1930 की महामंदी शेयर बाजार में गिरावट से आई थी, तो ये बात शायद अर्ध सत्य है। अमेरिका में 1930 की महामंदी शेयर बाजार में गिरावट से नहीं आई थी, महामंदी की शुरुआत बैंकों के डूबने से हुई थी, जिसमें शेयर बाजार की गिरावट के बाद 15 महीने का समय लगा था। कैसे अमेरिका में बैंक जमाकर्ता डूबते हैं और उन्हें बचाने के लिए अमेरिका की राजनीति में कितना बड़ा तूफान खड़ा हुआ, इस पर केंद्रित इस बार किस्सों का सिक्का, बिल्कुल एक अनजाना सा पहलू दुनिया के बैंकिंग इतिहास का।
चलिए, तो किस्तों के सिक्के में भी इस बार अमेरिका ही चलेंगे, वहां से ही कोई इतिहास के पन्ने टटोल के लाए अंशुमान जी। सर आगे बढ़ते हैं, चलते चलते एक वेब सीरीज और बता दीजिए।
हाँ, वेब सीरीज़ का आप इस बार दिलचस्प है। आप लोगों में से कितने लोगों ने हडसन बे कंपनी का नाम सुना है? शुभम, आपने हडसन बे कंपनी का नाम, लेकिन अगर आपने आपसे जो लोग जो हमें कनाडा में देख रहे हैं या बाकी जगह देख रहे हैं, हैं शुभम ने भी अगर एक दूसरा नाम सुना होगा जिसका नाम एचबीसी है। एचबीसी एक बड़ा ब्रांड है कनाडा का, भारत में भी वो थोड़े समय तक सक्रिय रहता है। एच बी सी एक रिटेल ट्रेडिंग कंपनी है। इस कंपनी का इतिहास बेहद दिलचस्प है। हडसन बे कंपनी दुनिया की उन शुरुआती कंपनियों में से थी जो फर का ट्रेड करती थी और सत्रहवीं शताब्दी में में से लेकर उन्नीसवीं शताब्दी तक 200 साल तक दुनिया में फर का, जो जानवरों की खाल के फर था, उनका ट्रेड सबसे प्रीमियम ट्रेड माना जाता था। ये कंपनी लगभग वैसी ही थी, इसका किस्सा या इसका इतिहास लगभग वैसा ही है जैसा इतिहास दुनिया के इस हिस्से में, पूर्व के हिस्से में ईस्ट इंडिया कंपनी या डच कंपनी जैसा। हडसन बे कंपनी कंपनी को आ, आ, चार्ल्स ब्रिटेन के चार्ल्स सेकंड ने बनाया था और पूरे नॉर्थ अमेरिका में, कनाडा में ये फर का बिजनेस करती थी और फर आ, यूरोप में आता था जो बहुत प्रीमियम होता था कि यूरोप के अमीर लोग उसे पहनते थे। इस पर केंद्रित, इसके ट्रेड पर केंद्रित और इसके साथ किस तरीके की राजनीति और राइवलरी होती थी, इस पर केंद्रित एक सीरीज़ है जिसे अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, उसका नाम है फ्रंटियर। हडसन बे कंपनी का अपना इतिहास, फर का ट्रेड करने के लिए किस तरीके के युद्ध होते थे और किस तरह से ये पूरा जानवरों की खाल का कारोबार 200 साल तक सोने जैसा कारोबार हुआ करता था, जिसमें जिसमें जो नॉर्थ अमेरिका के के लोग थे, जो वहाँ रहने वाले ट्राइबल थे, वो ये फर देकर देकर व्यापारियों को हथियार, सोना और बाकी चीज़ें खरीदते थे। हडसन बे कंपनी के इतिहास पर कहते हैं दिलचस्प सीरीज़ है, नाटकीय सीरीज़ है, पर आ, आ, उस दौर की अर्थव्यवस्था और उस दौर की राजनीति का आईना थी हडसन बे कंपनी। कनाडा की इस समय अगर आज मौजूदा इतिहास में माने तो कनाडा की सबसे पुरानी कंपनी का इतिहास।
तो ये था
फ्रंटियर नाम की सीरीज़ नेटफ्लिक्स पर है।
फ्रंटियर नाम की सीरीज है जो अंशुमान जी देखने की सलाह दे रहे हैं, रिकमेंड कर रहे हैं। ये था हमारा इस हफ्ते का Economicom. उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। अगले हफ्ते फिर नई किस्त के साथ अर्थात कि हम फिर आएंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। आप बने रहिए Money9 के साथ। नमस्कार।